Hello everyone and once again welcome to Instagram course, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग Instagram की स्टोरीज को प्रैक्टिकली यूज़ कर सकते हैं और क्या-क्या हमें ऑप्शंस मिलते हैं जब कभी हम Instagram stories को यूज़ करने जा रहे होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ, हम लोग यहाँ पर भी जो प्लस आपको दिख रहा है यहाँ पर भी क्लिक करके हम लोग स्टोरीज जो है उनको यूज़ कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। या फिर यहाँ पर आप देख सकते हो टॉप पे जो प्लस का ऑप्शन दिख रहा है आप इसको भी क्लिक करके यहाँ पर भी जो आपके पास अलग-अलग फॉर्मेट्स हैं वो उनका ऑप्शंस आपके सामने आ जाता है और यहाँ से भी आप स्टोरीज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पर स्टोरीज को सेलेक्ट करता हूँ आप देख सकते हो यहाँ पर स्टोरीज के जो अलग-अलग मतलब विद इन स्टोरीज जो अलग-अलग फॉर्मेट्स होते हैं उनके ऑप्शंस हमें दिख रहे हैं। यहाँ पर हम टेक्स्ट बेस्ड कंटेंट लिख सकते हैं, कुछ जो टेम्पलेट्स वगैरह प्री मेड टेम्पलेट्स हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। बूमरैंग कंटेंट अगर हमें बनाना है तो वो ये हमें ऑप्शन मिलता है। उसके बाद लेआउट वाला भी ऑप्शन है यहाँ पर। तो जैसे मैंने ये एक सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पर इसको क्लिक करता हूँ तो ये एक फ़ोटो हो गई, ठीक है। फिर मैं अगर इसको इस टाइप से फ़ोटो एक क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है, तो वो एक फ़ोटो हो गई और इस टाइप से एक ग्रिड वाला जो फॉर्मेशन है वो यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पर फोर जो आप देख सकते हो ये ऑप्शंस मिलता है। अगर आप क्लिक करेंगे तो और भी मल्टीपल आपको यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे। तो बड़े सारे जो फीचर्स है वो विद इन स्टोरीज है। तो हम लोग स्टोरीज की इंपॉर्टेंस की बात कर रहे थे, स्टोरीज की बात कर रहे थे, बट आपको ये सारे ऑप्शंस एक एक करके एक्सप्लोर करने पड़ेंगे। देखना पड़ेगा कि यहाँ पर अगर लेआउट्स का फीचर भी है तो विद इन लेआउट्स भी अगर आप देखें तो यहाँ पर सिक्स लेआउट्स आप क्रिएट कर सकते हैं। वहीं पर अगर आप देखें यहाँ पर तो थ्री लेआउट्स क्रिएट कर सकते हैं। तो ये सारे गाइज हम लोग को ऑप्शन मिलते हैं। मैं लेआउट से अगर बाहर आ जाऊँ तो यहाँ पर सुपर जूम का ऑप्शन मिलता है, हैंड्स फ्री का ऑप्शन मिलता है। तो ये पांच हमें चीज़ें यहाँ पर स्टोरीज में दिखाई दे रही हैं, राइट गाइज। नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर स्टोरीज सेलेक्टेड है, बट ये अलग-अलग ऑप्शन हमें दे रहा है कि पोस्ट अगर आपको करनी, स्टोरीज करनी, अगर आपको रील्स क्रिएट करनी है या लाइव आपको जाना है, तो ये सारे ऑप्शंस हमें यहाँ मिल रहे हैं। हम लोग वापस आ जाते हैं स्टोरीज वाले सेक्शन के ऊपर। तो स्टोरीज में भी अगर मैं यहाँ पर जो कैमरा है उसको वापस रिवर्स करता हूँ कैमरे को, तो यहाँ पर मेरे पास और भी ज़्यादा जो बहुत सारे फिल्टर्स वगैरह हैं उनको भी यूज़ करने का मुझे ऑप्शन मिल जाता है। मैं फिल्टर्स को यूज़ कर सकता हूँ। वापस जो है मैं कैमरे को वापस चेंज कर देता हूँ एक बार के लिए और मैं टेक्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ। गाइस जब आप लोग टेक्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। जैसे सिंपल पहले तो आप यहाँ पर कोई ना कोई टेक्स्ट बेस्ड जो स्टोरी है वो यूज़ कर सकते हैं, जैसे this is a text based story. मैं कुछ ऐसा ही बहुत ही रैंडम सा लिख रहा हूँ, ठीक है, टेक्स्ट बेस्ड स्टोरी। और यहाँ पर आप इसको अलग अलग स्टाइल दे सकते हैं। कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पर टेक्स्ट को छोटा बड़ा करने का भी मिलता है, साथ ही साथ थोड़ी सी आप स्टाइलिंग यहाँ पर इस टाइप से दे सकते हैं, किस अलाइनमेंट में आपको इसको रखना है वो देख सकते हैं और कलर्स आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक से आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स मिल जाती है। उसके बाद गाइज यहाँ पर जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आप देखोगे यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शंस मिलेंगे। जैसे आप दूसरे लोगों को जो है वो अटैक कर सकते हो यहाँ पर, तो शॉर्ट आउट टाइप का आपको दिखा हुआ है, ठीक है। तो शॉर्ट आउट्स में आप यहाँ पर बर्थडे अगर किसी को विश करना चाहते हो तो वो ऑप्शन है आपके पास। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, जैसे मैं अगर यहाँ पर क्लिक करता हूँ, देखो thanks अगर आपको किसी को बोलना है तो उसका भी ऑप्शन है। तो उन्होंने अलग-अलग चीज़ें कर रखी हैं। नेक्स्ट मैं वापस ऊपर ये क्लिक कर रहा हूँ तो हैप्पी एनिवर्सरी का ऑप्शन है।
एंड सिंपल यहाँ पर टैग करने का ऑप्शन है, तो सिंपली आप यहाँ पर टैग कर सकते हैं। और जब मैं यहाँ पर जाता हूँ तो जो भी यहाँ पर ऑप्शन है मुझे वो दिख रहा है, ठीक है, जिनको भी मैं टैग करना चाहता हूँ। गिफ्ट्स का अलग से ऑप्शन है, अगर आप अपनी स्टोरीज में गिफ्ट्स को यूज़ करना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन है। गिफी का सर्च बॉक्स यहाँ पर दे रखा है इन्होंने, तो आप सिंपली यहाँ पर सर्च करके गिफ्ट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो आपको देखना है कि आपका जो ऑब्जेक्टिव है स्टोरी का वो क्या है और उसके हिसाब से किस टाइप का कंटेंट जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो गिफ्ट्स में अगर मैं यहाँ पर कुछ भी एंटर करता हूँ, तो मैं हैप्पी एंटर कर रहा हूँ, ठीक है ना, I will search for happy, तो आप देखोगे जो हैप्पी से रिलेटेड बड़ी सारी गिफ्ट्स है वो आपको दिख रही हैं। मैं अगर यहाँ इंडिया सर्च कर देता हूँ एक बार के लिए और वापस मैं डन करूँगा तो आप देखोगे इंडिया से रिलेटेड जो आपको गिफ्ट्स दिखेंगी वो दिखेंगी यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये गिफ्ट्स का ऑप्शन है और ये सारी चीज़ें गाइस हमें कहाँ दिख रही हैं, ये ये जो ए वाला सेक्शन आपको ए दिख रहा है ना यहाँ पर क्रिएट वाला, नॉर्मली टेक्स्ट बेस्ड अगर आप स्टोरीज क्रिएट करना चाहते हैं तो वहाँ पर, ठीक है। तो गिफ्ट से अगर हम लोग आगे बढ़े तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर भी हमें बड़े सारे ऑप्शंस मिलते हैं। मतलब अगर आपको कुछ चीज़ें in the form of list या कुछ भी आपको अगर लिस्ट वगैरह या कुछ आ, कुछ जो Instagram अकाउंट्स हैं उनको मेंशन करना है तो वो सारे ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं, ठीक है। What I am listening to, ये ऑप्शन आप देख सकते हो, ठीक है। एंड अलग अलग चीज़ें हैं, जैसे मैं टैप कर रहा हूँ ये सी ऑल के ऊपर हम लोग जाएंगे तो आप देखोगे अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। वोकअप लाइक दिस, इसमें बीच में आप अपनी फोटो वगैरह यूज़ कर सकते हैं। क्विक ड्रॉ चैलेंज वाले में ये वाली टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं। कोट ऑफ द डे में बीच में आप कुछ भी लिखना चाहें तो यू हैव द ऑप्शन कि आप बीच में लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं वापस आता हूँ सी ऑल के ऊपर एंड लेट्स से मैं कोट ऑफ द डे को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और वापस मुझे यहाँ पर क्लिक करना है तो आप देख रहे हो ये बन गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूँ, ठीक है, this is quote of the day, ठीक है, और यहाँ पर मैं एंटर करके इसको दो लाइन में कर दूंगा और यहाँ पर मैं बीच में इस चीज़ को लिख सकता हूँ। तो ये टेम्पलेट ऑलरेडी बनी हुई थी, तो इस टाइप से ऑलरेडी बड़ी सारी टेम्पलेट्स बनी हुई है। अगर आप स्वाइप अप का लिंक देना चाहते हैं तो वो ऑप्शन है यहाँ पर, आप आईजीटीवी का स्वाइप अप लिंक दे सकते हैं अभी इस अकाउंट के जो एलिजिबिलिटी है उसके बेसिस पर, ठीक है। तो इस टाइप से हमें यहाँ पर कंटेंट्स क्रिएट करने के ऑप्शन मिलते हैं। मैं एक बार इसको रिमूव कर देता हूँ और वापस हम लोग यहाँ पर सी ऑल में जाते हैं। देखो बड़े सारे ऑप्शन हैं, जैसे top three accounts to follow का ये ऑप्शन है, ठीक है। तो मैं अगर इसको दिखाना चाहूँ तो मैं यहाँ पर जैसे एट द रेट करके मैं एक इस अकाउंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी आपको यहाँ पर इसके डिज़ाइन वगैरह जो चेंज करने का ऑप्शन है वो सारा तो आपको मिलता ही है। यहाँ से जो आप डिज़ाइन वगैरह है इसकी चेंज कर सकते हैं, जो भी टेक्स्ट इसका चेंज करना है, जो भी लेआउट्स आपको देने हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। कलर वगैरह जो चेंज करना है उसका भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप टॉप थ्री अकाउंट्स जो है बेसिकली उनको आप यहाँ पर शो करा सकते हैं, ठीक है, टैग करा सकते हैं। तो मैं वापस को डिस्कार्ड कर देता हूँ। और भी अगर हम लोग सी ऑल में जाएंगे तो यहाँ पर what I am listening to this week's top five, और यहाँ पर भी मैं उन चीज़ों को मेंशन कर सकता हूँ, right. And quote of the day हम लोगों ने देखा, वोकअप लाइक दिस, इस वाली चीज़ों को देखा, पिज्ज़ा टॉपिंग्स रैंक्ड वाला ऑप्शन है, क्विक ड्रॉ चैलेंज वाला है, तो हमें दिस ट्रैक गेट्स मी, ठीक है, तो यहाँ पर ट्रैक आप शो करा सकते हैं। तो ये सारे हमें ऑप्शंस यहाँ पर स्टोरीज के अंदर दिख रहे हैं। वापस मैं आ जाता हूँ यहाँ पर। इस दिन अगर आपने कोई पुरानी पोस्ट की होगी तो वो आप यहाँ पर शो कर सकते हैं। Kind of a timer is there. यहाँ पर आपको क्वेश्चंस का ऑप्शन मिल रहा है, तो एंगेजमेंट की जो हम लोगों ने बात करी कि एक बेनिफिट जो स्टोरीज का होता है वो एंगेजमेंट भी होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। देन यहाँ पर आप दूसरों से बोल सकते हैं, ठीक है, स्टोरीज पे कि they can ask questions from you and then tap to select a non profit. ये डोनेशंस वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से है। एंड यहाँ पर अगर आप कुछ टाइम आउट जो है, कुछ भी टाइमर टाइप का अगर आप लगाना चाहते हैं तो उसका भी यहाँ पर ऑप्शन है। जैसे मैं सेल का अगर टाइमर लगाना चाहूँ तो सेल का मैं टाइमर यहाँ पर लगा सकता हूँ। Then guess guess my favourite show and then यहाँ पर कुछ options poll kind of thing भी आपको दिख रही है। तो ये इतने सारे ऑप्शंस आप देख रहे हो स्टोरीज में। सिंपल अगर हम लोग स्टोरीज में क्रिएट में जा रहे हैं तो इतने सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, जैसे मैं अगर इसको यूज़ करना चाहूँ इस फोटो को, तो इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ। और यहाँ पर मुझे इसके जो बैकग्राउंड है, कलर थीम वगैरह चेंज करने का ये ऑप्शन सारा हमें मिल रहा है। उसके अलावा हम यहाँ पर स्टिकर्स को यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास लोकेशन स्टिकर्स हैं, जैसे मैं Jodhpur लोकेशन स्टिकर को यूज़ करना चाहूँ तो मैं लोकेशन स्टिकर को यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पर मेंशन अगर मैं किसी को करना चाहूँ वो कर सकता हूँ, हैशटैग्स यूज़ कर सकता हूँ, जिफ्स म्यूजिक यूज़ करना चाहूँ, टाइमर, क्वेश्चंस, पोल्स, काउंटडाउन, ठीक है। और यहाँ पर जो है लव मीटर ये भी दिया हुआ है, ठीक है, like meter whatever it is. Then quiz का ऑप्शन हमें दिया हुआ है यहाँ पर। तो बड़े सारे और कुछ बाकी जो है हमारे पास यहाँ पर स्टिकर्स हैं, कुछ इमोजीज के फॉर्म में स्टिकर्स हैं जिनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज स्टोरीज में केवल ऐसा नहीं कि केवल आपको कंटेंट के बारे में सोचना है, यहाँ पर बहुत सारी क्रिएटिव चीज़ें भी हैं जिनके बारे में भी आपको स्टोरीज के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। तो कुछ फीचर्स को हम लोगों ने डिस्कस किया, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिनको आपको एक्सप्लोर करना है। जैसे अगर हम लोग सेटिंग्स में जाएँ तो अगर आप स्टोरीज कुछ स्पेसिफिक लोगों से हाइड करना चाहते हैं तो उसका भी ऑप्शन है। यू कैन सेलेक्ट पीपल जिन, जिनके, जिनको आप अपनी स्टोरीज नहीं दिखाना चाहते हैं तो हाइड आप कर सकते हैं। Then allow message replies stories के through they can reply you. तो आप किसको चाहते हो कि कोई भी रिप्लाई कर सकता है, because anyone can see the story, ठीक है। तो एवरीवन आप ऑप्शन रखना चाहते हैं, you want to keep it for people you follow only और you want to switch it off, I mean you want to vanish this option, right, तो वो भी आप कर सकते हैं। अगर आप इसको सेव करना चाहें तो आर्काइव में और सेव टू कैमरा रोल का ऑप्शन आपको मिल रहा है। देन शेयरिंग, रीशेयरिंग अलाउ करना चाहते हैं, मैसेज अलाउ करना चाहते हैं, या इसको साथ ही साथ if you want to share it on Facebook तो you you have that option also. तो ये सारे आप देख रहे हो, बड़े सारे हमें ऑप्शंस स्टोरीज के पॉइंट ऑफ व्यू से मिलते हैं। इनसाइट्स की मैं बात बहुत डिटेल में आगे करूंगा जब मैं पोस्ट और स्टोरीज की इनसाइट की बात करूंगा, बट एक बेनिफिट मैंने आपको बताया था पिछले वीडियोस में कि आप जो है इनसाइट्स देख सकते हैं, यानी कि एनालिटिक्स आप देख सकते हैं स्टोरीज की। तो अगर मैं इनसाइट्स के ऊपर जाऊँ, मैं केवल आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर, राइट, एंड इनसाइट्स पे जाने के बाद if we go to this let's say अगर हम लोग अकाउंट रीच के ऊपर जाते हैं तो अकाउंट रीच में आप देखोगे यहाँ पर टॉप पोस्ट्स हैं एंड टॉप स्टोरीज है, राइट, टॉप स्टोरीज। तो लास्ट 14 डेज में हमें रीच कितनी मिली, मैंने ज़्यादा स्टोरीज अगर नहीं यूज़ की होंगी तो यहाँ पर नहीं दिख रहा है। Will switch to another account, एक दूसरे अकाउंट को हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं, fine. And now will go to insights, insights वाले सेक्शन में हम लोग जाएंगे and now you can see 28 stories were used in last 7 days.
और अगर हम इसके ऊपर क्लिक करें तो स्टोरीज बेस्ड जो इनसाइट्स हैं वो हमारे सामने हो जाएंगी। तो ये इंपॉर्टेंट है, if we are using any form of content it becomes very important कि जो कंटेंट आप यूज़ कर रहे हैं, जिस भी फॉर्म का कंटेंट यूज़ कर रहे हैं, उसकी आप इनसाइट ज़रूर देखें, उसकी जो मेजरमेंट्स हैं उनको देखें, जो आपने डिसाइड किया था ऑब्जेक्टिव वो अचीव हुआ या नहीं हुआ, मैट्रिसेस क्या बोल रही हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखनी चाहिए, राइट। तो यहाँ पर आप देख रहे हो लास्ट 14 डेज के हिसाब से रीच यहाँ पर जो है स्टडी करी जा रही है and we got we got two to four reach on this particular story. तो हमें एनालिसिस करनी है कि आखिर स्टोरी में क्या ऐसा खास था, so we got this two to four reach, right. दूसरी भी चीज़ें हैं, if people are feeling excited about this story, ठीक है, देखते हैं इस स्टोरी में people are feeling excited about this story, ठीक है। एंड देन यहाँ पर अगर आप देखो प्रोफाइल विजिट्स अगर हम सेलेक्ट करें तो which story gave us maximum profile visit, तो अगर हम देखें यहाँ पर तो ये वाली स्टोरी है, तो कोई भी ऐसी स्टोरी नहीं थी जिसने हमें बहुत ज़्यादा प्रोफाइल विजिट्स दी, right. And which story gave us follows, उसको हम लोग देख लेते हैं तो ज़ीरो, ठीक है, किसी भी स्टोरीज के थ्रू हमें फॉलो नहीं मिला। तो पूरी की पूरी हमारे पास इनसाइट्स हैं स्टोरीज की भी, स्टोरीज का ये भी एक बेनिफिट होता है और आपने देखा इस टाइप से आप बड़ी क्रिएटिव चीज़ें स्टोरीज में कर सकते हैं। So guys that's it for this particular video, see you in the next video, till then good bye.